Nitish Kumar ने जिस तरह से आरजेडी का साथ छोड़ करके बीजेपी में शामिल हो गए हैं, उसी बात से आज मनीष कश्यप खुशी में लाइव आए हुए थे। तो इस पर सबसे पहले आपका क्या बयान रहेगा?
देखिए, मनीष कश्यप इसलिए खुशी मना रहे हैं कि मनीष कश्यप पर नौ महीना पहले आज दुखों का पहाड़ टूटा था, लेकिन आज खुशी का दिन आ गया है मनीष कश्यप पर, इसलिए कि मनीष कश्यप बोले थे कि मैं सरकार गिरा कर रहेंगे, तो आज मनीष कश्यप का मनोकामना पूरा हो गया, इसलिए कि तेजस्वी यादव जी का सरकार गिर चुका है, इसलिए कि नीतीश चाचा ने पलटी मारकर जाकर सरकार अब बना रहे हैं भाजपा से, इसलिए आज मनीष कश्यप ने अपना खुशी मना रहे हैं।
जी। जी। हम्म। जी। हाँ। जी जी। हाँ। जी।
इसलिए सरकार गिरने पर आज खुशियां ही खुशियां मनीष कश्यप का दिल में है।
अच्छा अच्छा, तो ये सरकार गिरने वाली बात कैसे हो जाएगी? जब मनीष कश्यप ने बोला था कि मैं सरकार गिरा दूंगा, तो पहले भी नीतीश कुमार का सरकार था। नीतीश कुमार भले ही आरजेडी के साथ में गठबंधन बनाए थे, लेकिन सरकार में तो वही थे, वही मुख्यमंत्री थे, अभी भी मुख्यमंत्री वही बनेंगे।
देखिए, वो तो बात सही है, लेकिन नीतीश चाचा ने मनीष कश्यप के लिए कुछ भी नहीं बोले थे।
जी।
आप एक भी वीडियो दिखा दीजिए जो नीतीश चाचा ने कुछ भी बोले हैं मनीष कश्यप के ऊपर।
जी। अच्छा।
जो भी बोले थे तेजस्वी यादव ने बोले थे, इसीलिए तेजस्वी यादव पर मनीष कश्यप गुस्सा हुए थे उस समय, जिस समय मनीष कश्यप पर दुखों का पहाड़ टूटा हुआ था।
हम्म हम्म। जी जी।
इसलिए आज नीतीश चाचा ने सरकार बना रहे हैं भाजपा के साथ, इसलिए मनीष कश्यप ने आज खुशियां मना रहे हैं।
हम्म। अच्छा, तो मनीष कश्यप का एक और भी दावा था, मनीष कश्यप का एक और भी भविष्यवाणी है जो अभी तक सत्य नहीं हुआ है। क्या लगता है आपको सत्य हो जाएगा? मनीष कश्यप ने कहा था कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा, और मनीष कश्यप की मां का कहना है कि मेरा बेटा मुख्यमंत्री भी बनेगा और प्रधानमंत्री भी बनेगा। तो आपको क्या लगता है ये कब तक हो सकता है?
देखिए, मनीष कश्यप जी का अभी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बनने का समय नहीं आया है, लेकिन जब समय आ जाएगा तो खुद ही मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री मनीष कश्यप जी बन जाएंगे।
जी। हम्म हम्म। अच्छा, तो आपको क्या लगता है अभी तक मनीष कश्यप की जो भी एक पार्टी में उनका सदस्यता के तौर पर अभी उनका गणना नहीं हुआ है, ना ही वो किसी पार्टी में शामिल हुए हैं। बीजेपी से हालांकि बोल रहे हैं, बीजेपी में अभी उनका जो भी बयान आ रहा है आ रहा है, लेकिन उन्हें कोई भी सीट नहीं दिया है, कोई भी वहां पर उनका कोई भी वहां पर चर्चा नहीं चल रहा है, तो ऐसे कैसे उनका नंबर आ सकता है?
देखिए, संघर्ष करने पर सब कुछ होता है।
जी।
आप जब संघर्ष में लग चुके हैं मनीष कश्यप जी, तो एक दिन कामयाबी जरूर हासिल करेंगे, इसलिए कि अभी अभी तो संघर्ष में लगे हुए हैं, तो कोई ना कोई पार्टी जरूर टिकट देगी मनीष कश्यप जी का।
जी। जी। जी जी। जी। जी।
और मनीष कश्यप को जीत तो पक्का होगा, इसलिए कि बहुत जनता चाह रही है कि मनीष कश्यप हमारा नेता बन जाए, तो एक रोज जरूर नेता बनेंगे मनीष कश्यप जनता के सेवा करने के लिए।
तो जैसा कि इन्होंने बताया कि जनता का यही पुकार है कि मनीष कश्यप भी एक दिन बिहार का सेवा करेंगे, पूरे देश का सेवा करेंगे, नेता बनकर उभरेंगे। लेकिन आप सभी के मन पसंदीदा कौन सा नेता है, कौन से पार्टी का आप सपोर्ट करते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।